Hey guys, how are you? Hope कि आप अच्छे होंगे। और आप सब लोगों में से बहुत सारे लोग हैं जो गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन करते हैं और गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन तो करते हैं, लेकिन उनको पता नहीं है कि मैक्सिमम वैकेंसीज किस फील्ड में निकलती है। बहुत सारे लोग हैं टेंथ बेस पे करते हैं, बहुत सारे लोग ट्वेल्थ बेस पे करते हैं, मैक्सिमम लोग हैं जो ग्रेजुएशन बेस पे गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन करते हैं। तो आज का वीडियो उन्हीं के लिए है और आप लोग ध्यान से देखिएगा इस वीडियो को, और पहली बार चैनल पे आए तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर वीडियो की प्रॉपर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। ये आपका ही चैनल है। तो मैं बा-, बात करता हूँ सबसे ज़्यादा जो इंडिया में गवर्नमेंट जॉब निकालती हैं, सबसे ज़्यादा गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी निकलती हैं, उन चीज़ों के बारे में बात करूँगा। देखो, सबसे ज़्यादा जो गवर्नमेंट जॉब निकालता है वो सबसे पहला डिपार्टमेंट है इंडियन Railway. Railway में भाई ऐसी पचास हज़ार, बीस हज़ार, एक लाख, डेढ़ लाख, आने वाले टाइम में ऐसा एक्सपेक्टेशन है कि 2024 में 3 लाख से ज़्यादा सिर्फ और सिर्फ रेलवे में जॉब निकलने वाली है। तो एक बड़ा मेला है, मतलब रेलवे में काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी है, क्योंकि रेलवे सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब होती है, पैन इंडिया है, डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस पे निकलती है। और इसमें टेंथ से लेकर के आप कह लो कि ग्रेजुएशन लेवल, मास्टर लेवल तक की आपकी जॉब यहाँ पे है। टेक और नॉन टेक दोनों टाइप के लोगों के लिए यहाँ पे जॉब है। तो अगर आप रेलवे में जाना चाहते हो तो रेलवे का syllabus and all the things आपको देखना पड़ेगा कि रेलवे में क्या सिलेबस की ज़रूरत होती है, क्या स्ट्रेटजी, क्या प्लानिंग होनी चाहिए रेलवे में जाने के लिए। रेलवे के बाद अब दूसरा ऐसा सेक्टर आता है जिसका नाम है बैंकिंग सेक्टर। बैंक में आईबीपीएस एक संस्था है, प्राइवेट संस्था ही है, लेकिन वो एग्ज़ाम करवाती है आईबीपीएस। और इंडियन बैंकिंग सिस्टम में अगर आपको जाना है, सरकारी नौकरी हो या प्राइवेट Bank, मैक्सिमम जो सिलेक्शन होता है वो आईबीपीएस के थ्रू होता है, जिसमें दो एग्जाम होते हैं, प्रीमियर और मेन होते हैं। उसके बाद फिर अदर एग्जाम होते हैं, interview and all the things conducted होते हैं। तो प्रीमियर एंड मेन क्लियर करने के बाद आ, फिर आप इंटरव्यू में जाते हो। बैंक में भी वैकेंसी ऐसे बीस हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, मतलब आप समझ लो ऐसे नहीं कि हज़ार दो हज़ार, मतलब ज़्यादा ही वैकेंसी निकलती रहती है। ओवरऑल सारे बैंकों का एक जगह पे होता है एग्जाम, तो ये भी बेटर है कि भाई कोलैब होकर के होता है एक जगह पे, एक प्लेस पे। अगर आप I B P S clear करते हो तो आपके कट ऑफ के अकॉर्डिंग, आपका जो स्कोर कार्ड है उसके अकॉर्डिंग Bank कॉल करेगा कि भाई आप इंटरव्यू के लिए आ जाइए और या ना आइए, ठीक है। अब दो ऐसा सेक्टर मैंने आपको बता दिया, पहला तो मैंने बता दिया रेलवे, दूसरा हो गया Bank. अब तीसरा एक ऐसा सेक्टर ना जिसको मतलब tenth level, twelfth level, graduation level सब पे इतना तगड़ा स्कोप है, वो है SSC का। SSC MTS है, SSC सीजीएल है, तो दोनों टाइप के SSC में आपके जॉब है। SSC MTS में भी जा सकते हो, SSC सीजीएल में, और इसमें भी वैकेंसी चालीस हज़ार, पचास हज़ार, एक लाख ऐसे वैकेंसी निकलती है। और SSC का एग्ज़ाम भी देश के काफ़ी युवा जो हैं वो क्रैक करते हैं, इनकम टैक्स ऑफिसर बनते हैं, डिफरेंट डिफरेंट और डिपार्टमेंट में जाते हैं SSC के थ्रू। तो SSC पहले क्रैक करो आप अच्छे से, SSC जब आप क्रैक कर ले जाओगे तभी जा करके अपने करियर को आगे लेकर के जा पाओगे। तो SSC की लोग जो लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं सही से करिए, SSC एग्जाम में भी काफ़ी वैकेंसी आती रहती है। अब नेक्स्ट अगर हम बात कर लें तो आपको थोड़ा सरप्राइजिंग लगेगा, कृषि विभाग है। कृषि विभाग एग्रीकल्चर का फील्ड जो है, एग्रीकल्चर फील्ड में भी काफ़ी सरकारी नौकरी आती है। बहुत सारे लोग हैं एग्रीकल्चर फील्ड से बिलोंग नहीं करते तो उनको एग्रीकल्चर के बारे में पता ही नहीं है। तो सिंचाई विभाग हो गया, कोई और भी विभाग हो गया जिसमें बहुत सारी वैकेंसीज आती रहती हैं, ठीक है। उसके अलावा नेक्स्ट अगर हम बात कर लें तो एक और सेक्टर है जिसमें काफ़ी वैकेंसी जाती है, काफ़ी लोग जाते हैं दसवीं ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन करके, वो है Indian army. Indian army, Indian air force, Indian navy, इन सारी जगहों पे भी बहुत सारी वैकेंसी जाती है। मतलब ऐसे नहीं कि सौ वैकेंसी या पचास वैकेंसी निकल रही, हज़ारों में वैकेंसी यहाँ पे भी निकलती है। तो यहाँ पे भी जो लोग जाना चाहते हैं वो लोग जा सकते हैं। उसके अलावा अगर हम बात कर लें कि एक और फील्ड है जिसमें खूब वैकेंसी निकलती है, उस फील्ड का नाम है टीचिंग फील्ड। भाई अगर आप टीचिंग फील्ड में जाना चाहते हो, टीचर बनना चाहते हो, तो यहाँ पे बहुत सारी वैकेंसी निकलती हैं, बहुत सारी चीज़ें आपके लिए होती है। तो टीचिंग फील्ड में भी जा करके आप अच्छा खासा करियर बना सकते हो। यहाँ पे पचास हज़ार, एक लाख, अभी बिहार में रिसेंटली निकला था लगभग नियर अबाउट एक डेढ़ लाख के करीब से ज़्यादा वैकेंसी निकली थी। तो इस तरह से आप देख सकते हो, ये जो सेक्टर मैंने बताया ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि भाई इन फील्ड में, इन सेक्टर्स में गवर्नमेंट जॉब सबसे ज़्यादा निकलता है। तो आप अपना माइंडसेट उसी अकॉर्डिंग बना लीजिए। इसमें टेक भी है, नॉन टेक भी है, दोनों टाइप के जॉब है। वीडियो में इतना ही। जिनको करियर काउंसलिंग चाहिए और मेरे से बात करनी है, कोई कंफ्यूजन है लाइफ में करियर को लेकर के, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, एक बार जा करके ज़रूर देखें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.